देवास में ओद्योगिक थाना पुलिस ने शातर वहन चोर गिरों का परदाफाश करते हुए एक नाबालिक सह तीन आरोपियों को गरफ़तार किया है। जंगल में छुपाते थे और फिर मौका मिलने पर पुर्जे अलग-अलग निकाल कर दूसरे वहनों में फिक कर देते थे। उन्होंने बताया कि चोरी किये गये वहनों की अनुमानित कीमत 40 लाक रुपए है। पूचताच में उन्होंने अपने नाम राम भरोसे और फ्राजा पिता केदार कले सरिया बताया। एक अन्य आरोपी नाबालिक था जिस कार में यह दोनों सवार थे वह चोरी की थी। पूचताच में उन्होंने वहनों की चोरी करना सुईकार किया। अपने कानिया साथी जितिन्र सोलंग की निवासी चौबा राजगीर के बारे में बताया। उसे भी पुलिस ने जितिन्र के घर पर दबिश दे कर पकड़ा। यह चोरी करने के बाद वहनों के कल पुर्जों को निकालता था वहनों को काटकर उनकी पुर्जों को मार्केट में डिस्पोज अफ करता था तकि दूसरे वहनों में इंस्टॉल किया सके। हमने कई दुकानदारों को चैनित किया है जो ऐसे वहानों के जो चोरी के पुर्जे हैं उनको खरीदते थे और लोगों की वहानों में लगाते थे उनको भी हम लोग आरोपी मना रहे हैं और आने वाले दिनों में इस गिरों के अन्य सदस्यों को हम लोग गिरफ्तार करेंगे पुष्टाश करने के बाद और इनसे इतने ही और वहानों के बरामन्दी की उम्मीद है। सर क्या अभी तक कोई सी दुकानदार पर खारवई हुई है। हम पुष्टाश में लिए हैं लोगों से ऐसे सभी दुकानदारों के अंसर्चिंग की जाएगी और यह पता किया जाएगा कि चोरी के एक्विपमेंट्स को एपरेटर्स को को यदि खरीद के यह जान बुच कर लगाता है तो इसको फिर आरूपी करें। देवाज जिले में ऐसे कई सारी दुकाने जिस पर डिस्पिजल राइशन नहीं है और वह फिर भी संचालित हो रही है क्या कहना आपका जैसा मैंने बताया कि हम लोग लगातार इस तरह की मुहिम चलाते हैं जिसमें यदि कोई व्यक्ति चोरी के सामान चोरी का मश्रू का यह लूट का इस तरह की प्रॉपर्टी इसको काम में लेता है यह जानते हुए कि इसमें अपराद हुआ है उसको आरूपी बनाया जाता है पहले भी इस तरह की कारवईयां की गई है अभी भी हम लगातारे मुहिम चला के चेकिंग कराएंगे पूरे शहर में और अनल शेत प्रोमेपी इस पकार वेकिटेगी Thank you